खबर है यूपी की पुलिस ने दोनों आरोपियों का चलान कर दिया दोनों को नयाले भेज दिया गया है जहां से हत्यारे राम प्रकाश को जिला कारागार धुर्मा वब मृतक की पत्नी को मिर्जापूर कारागार रवाना कर दिया गया है मयोर पुर्ठाना शेतर के देवरी गाउं के महुवारी टोले में ब्रिस्पती वार की राध सुरेश प्रजापती पुत्र राम जतन की हुई हत्या के मामले में पुलिस ने आरोपी मृतक की पत्नी वो उसके प्रेमी को गिरफतार कर लिया है हत्या में प्रियुक बलुआ भी पुलिस के आरोपी के पास से बरामत कर लिया है सर्विलांस के जरिये हैं पुलिस आरोपीयों तक पहुँचने में काम्याब हुई पुलिस श्रेता अधिकारी संजे वर्मा ने बताया कि करीब देड़ वर्षों से हत्यारोपी वब मृतक की पत्नी के बीच अवैद संबन थे इसको लेकर आए दिन विवाद हुआ करता था पती पत्नी का जगड़ा इतना बढ़ जाता था कि आपपास के लोगों को भी इसकी जानकारी हो जाती थी उन्होंने बताया कि पत्नी के बीच हुए जगड़े के बाद मृतक की पत्नी चिंता देवी बच्चों को लेकर 24 सिप्तंबर की राद गाउं में ही कहीं अन्यत्र थी 25 सिप्तंबर की सुबा वेह बच्चों को लेकर अपने ससुराल खिमरी बनखेता थाना खरोंदी जनपत गड़वा चली गई थी इस दोरान वेह हत्या रोपी से लगातार संपर्थ में बनी हुई थी सर्विलांस के माध्यम से पता चला कि हत्या रोपी की उसकी पत्नी से बात होती रही उधर हत्या रोपी ने बताया कि पिछले दर्वाजे से रात करीब 11 बजे उसके घर में परवेश किया और उसने बलुआ से सुरेश की गला काट कर हत्या कर दी उसने यह भी बताया कि मृतक की पतनी और उसके बीच अवैज संबन करीब डेड़ साल से बने हुए थे इसकी जानकारी मृतक को होने के बाद वह आए दिन इस बाद को लेकर छगड़ा किया करता था KBT Banquets Enterprise